नमस्कार किसान भाइयों, आज हम सिजेंटा के स्कोर फंजीसाइड के बारे में चर्चा करेंगे और हम देखेंगे कि इसका क्या टेक्निकल है और किस फसल में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, किस बीमारी के कंट्रोल के लिए और क्या डोज रखना चाहिए अलग अलग फसल में। तो आप वीडियो को अंत तक देखें, हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मिर्ची की फसल में डाईबैक की जो समस्या है और जो फल सड़न की जो समस्या है उसको आसानी से कवर कर लेता है और इसका जो डोज है वह 100 एम एल सौ लीटर पानी पर आप घोलकर इस्तेमाल कर सकते हो। और जो मूंगफली की जो समस्या है, मूंगफली में जो रस्ट है और पत्ती धब्बा रोग है उसकी समस्या को आसानी से कवर कर लेता है और इसके लिए आप 100 एम एल दवा 100 लीटर पानी पर आप घोलकर आप इस्तेमाल कर सकते हो। दोस्तों, धान की फसल का जो शीथ ब्लाइट है उसको आसानी से कवर करता है और 15 एम एल दवा आप 100 लीटर पानी पर घोलकर आप इस्तेमाल कर सकते हो धान की फसल में शीथ ब्लाइट के लिए। जीरे की फसल में ब्लाइट व पाउडरी मिल्ड्यू को कवर करता है, 50 एम एल सौ लीटर पानी पर आप घोलकर इस्तेमाल कर सकते हो। अंगूर की फसल में एंथ्रेक्नोज और पाउडरी मिल्ड्यू की जो समस्या है उसको आसानी से समाप्त करता है, 30 एम एल दवा लेना है आपको 100 लीटर पानी पर। प्याज में जो बैंगनी धब्बा रोग है उसके लिए आपको 100 एम एल दवा 100 लीटर पानी पर घोलकर आपको स्प्रे कर देना है। अनार की फसल में जो फल सड़न की जो समस्या है उसके कंट्रोल के लिए आपको 100 एम एल सौ लीटर पानी पर घोलकर इस्तेमाल करना है। और जो बेल वाली फसल है जैसे कि लौकी, गिलकी, खीरा वगैरह, इन फसलों में आपको पाउडरी मिल्ड्यू और पत्ती धब्बा रोग और जो फलों की जो सड़ने की जो समस्या है उसके निवारण के लिए आपको 120 एम एल 200 लीटर पानी पर घोलकर आपको इस्तेमाल करना है। तो इन रोगों से अच्छा कंट्रोल मिलेगा स्कोर फंजीसाइड से। तो दोस्तों, जो स्कोर फंजीसाइड है उसमें टेक्निकल डाइफेनाकोनाजोल 25 परसेंट ईसी इमल्सन कंसंट्रेशन के रूप में है और सिस्टमेटिक फंजीसाइड है, ब्रॉड स्पेक्ट्रम फंजीसाइड है, यानी कि व्यापक रूप से अलग अलग जो बीमारी हमारी फसल में लगी हुई है उसको आसानी से समाप्त करता है और पौधे के आंतरिक भागों में जाकर के पौधे को बीमारियों से लड़ने की क्षमता प्रदान करता है। धन्यवाद। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर।